नमस्कार दोस्तों, मानव अधिकार नामक शब्द से हम सभी लोग परिचित हैं। ये मानव अधिकार क्या होते हैं? नाम से स्पष्ट है, दो शब्दों से मिला हुआ यह शब्द है मानव अधिकार, यानी ऐसे अधिकार जो मनुष्य के नाते जन्म होने पर प्राप्त होते हैं उन्हें मानव अधिकार कहा जाता है। और मानव अधिकार को नैसर्गिक अधिकार भी कहा जाता है क्योंकि ये प्रकृति द्वारा प्रदत्त हैं। So the human right are also called natural right because it is given by the nature. मानव अधिकार प्राकृतिक प्रकृति द्वारा प्रदत्त हैं और इस वजह से मनुष्य को भय और भूख से मुक्ति देने वाले अधिकार को मानव अधिकार कहते हैं। हम सभी लोगों ने देखा है कि मनुष्य और जीव जंतुओं में बहुत बड़ा अंतर है। जीव जंतु भले ही कितना भी शक्तिशाली क्यों ना हो, यदि हम शेर की भी बात कर लें तो शेर जिसे हम जंगल का राजा कहते हैं और जो कितना ही शक्तिशाली क्यों ना हो, लेकिन वो हमेशा भय भय में और भूख में रहता है। मानव अधिकार वे अधिकार कहलाते हैं जो भय और भूख से मुक्ति दिलाते हैं और ऐसे अधिकार जो व्यक्ति को गरिमामयी जीवन जीने के लिए आधार उत्पन्न करते हैं उन्हें मानव अधिकार कहा जाता है। तो आज हम लोग मानव अधिकार की रक्षा करने वाले एक आयोग की बात करने वाले हैं जिसका नाम है राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग। So today our topic is national human right commission. तो आज के हम टॉपिक में नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन क्या है और ये इसके फंक्शंस क्या हैं, ये क्या काम करता है और इसके गठन के बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो मानव अधिकार आयोग का नाम हम सभी लोगों ने सुना है, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और पूरे देश में मानव अधिकारों की रक्षा करने का काम जो है, मानव अधिकारों को प्रिजर्व करना, प्रिवेंशन करने का काम जो है वो राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का है। आइए स्टार्ट करते हैं। नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग। सबसे पहले मानव अधिकार की हम बात करें तो मानव अधिकार वे अधिकार होते हैं जो व्यक्ति को मनुष्य के नाते जन्म लेने से प्राप्त होते हैं। इसके बारे में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अनेक ट्रीटीज़ यानी संधियां बन चुकी है, इसके ऊपर कानून बन चुके हैं। तो मानव अधिकार वे अधिकार होते हैं जो व्यक्ति को डिग्निफाइड लाइफ यानी गरिमामयी जीवन जीने का अधिकार प्रदान करते हैं। ऐसे अधिकार जो भय और भूख से मुक्ति दिलाते हैं, make us free from fear and hungerness, those rights are called human rights. Now ये आज का जो टॉपिक हम कवर करने वाले हैं ह्यूमन राइट कमीशन। तो ह्यूमन राइट कमीशन के लिए एक एक्ट बना था जिसका नाम है the protection of human right act 1993। हमारे देश में संसद ने मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम बनाया उन्नीस सौ तिरानवे में और इसी अधिनियम की धारा तीन में मानव अधिकार आयोग का गठन किया गया। तो आज हम लोग कवर करने वाले हैं मानव अधिकार आयोग। तो मानव अधिकार आयोग जो है 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे से फंक्शन करना प्रारंभ किया, इसका गठन हो गया और इसका मेन काम है protection and preservation of the human right, मानव अधिकारों का संरक्षण करना और उसे संवर्धन करना, यानी न सिर्फ संरक्षण करना मतलब प्रोटेक्शन भी करना है और मानव अधिकारों को इन्हेंस करना है, यानी बढ़ाने का काम भी मानव अधिकार आयोग के पास है।
ये कहता है कि व्यक्ति को जीवन जीने का अधिकार है, हर व्यक्ति मानव के रूप में जो जन्म लेता है उसे अपने अपने ढंग से जीवन जीने का अधिकार है। प्रत्येक व्यक्ति के पास लिबर्टी है, लिबर्टी मतलब राइट टू लिबर्टी, जिसे हम फ्रीडम भी कहते हैं। हर व्यक्ति को स्वतंत्रता होगी, इक्वालिटी समानता होगी, किसी के साथ असमानता पूर्ण व्यवहार नहीं किया जाएगा। और इसका आदर्श वाक्य है मे ऑल बी हैप्पी। राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का आदर्श वाक्य है मे ऑल बी हैप्पी, यानी हर व्यक्ति खुश रहे, हर व्यक्ति हैप्पी रहे। उसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। यदि हम इसके फंक्शंस की बात करें तो मानव अधिकार आयोग का मुख्य काम होता है मानव अधिकारों का वॉयलेशन रोकना, यानी पूरे देश में मानव अधिकारों के उल्लंघन को रोकना, यह जवाबदारी है राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की। और जितनी भी इंटरनेशनल ट्रीटीज़ हैं उनकी स्टडी करना, भले ही वो महिलाओं की ट्रीटीज़ हो, बच्चों की ट्रीटीज़ हो, ओल्ड एज लोगों की हो, फिजिकली हैंडीकेप लोगों के लिए जितनी भी ट्रीटीज़ हुई है, ट्रीटीज़ मतलब संविधाएँ, जो संधियाँ हुई है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, इनकी, इनका अध्ययन करना, रिसर्च करना, मानव अधिकार के एरिया में रिसर्च करना यानी अनुसंधान करना, जेल विजिट करना, जेल में कैदियों की स्टेटस को देखना कि जेल में कैदियों का स्टेटस ठीक है कि नहीं है, क्योंकि कैदी भी मानव होते हैं। एच आर एजुकेशन को बढ़ावा देना, मानव अधिकारों, मानव अधिकार की शिक्षा को बढ़ावा देना, ऐसे एन जी ओज जो मानव अधिकार की रक्षा के लिए काम करते हैं, यानी हमारे देश में जितने भी नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन एन जी ओज को प्रोत्साहित करना, इनकरेज करना, ये भी आयोग का काम है। प्रिजर्व करना, मानव अधिकारों का संवर्धन करना और विकास करना, तो ये सारे काम मानव अधिकार आयोग के हैं। यदि हम कंपोजिशन की बात करें तो मानव अधिकार आयोग में एक चेयरमैन है, एक अध्यक्ष और पांच सदस्य हैं। जो अध्यक्ष हैं वो भी चीफ जस्टिस, जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस रिटायर्ड या एक्टिंग जो होंगे वही इसके चेयरमैन बनेंगे। यानी सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जब रिटायर होते हैं तो वो मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष बन सकते हैं। प्लस जो पांच अन्य सदस्य हैं, ये सदस्य भी सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के रिटायर्ड या एक्टिंग जजेस ही होंगे। तो ये है मित्रों मानव अधिकार आयोग, मानव अधिकार आयोग के फंक्शंस और इसके गठन। I hope you enjoyed this lecture. Kindly subscribe my channel Law Easy. Thank you so much.